अरे कुछ उन्होंने लिखा है अभी रायबरेली के लिए, एक बार जरा वो हम बता दें। रायबरेली से नामांकन मेरे लिए एक भावुक पल था, ये राहुल गांधी बोल रहे हैं। मेरी मां ने मुझे बड़े भरोसे के साथ परिवार की कर्मभूमि सौंपी है और उसकी सेवा का मौका दिया है। अमेठी और रायबरेली मेरे लिए अलग अलग नहीं है, दोनों ही मेरा परिवार है और मुझे खुशी है कि 40 वर्षों से क्षेत्र की सेवा कर रहे किशोरी लाल जी अमेठी से पार्टी का प्रतिनिधित्व करेंगे। अन्याय के खिलाफ चल रही न्याय की जंग में मैं अपने अपनों की मोहब्बत और उनका आशीर्वाद मांगता हूं। मुझे विश्वास है कि संविधान और लोकतंत्र को बचाने की इस लड़ाई में आप सभी मेरे साथ खड़े होंगे। अब तो ये उन्होंने सोशल मीडिया पर एक्स पर जाकर के पोस्ट किया है। नाम नॉमिनेशन करके वो बाहर निकले, इतना मीडिया था, एक शब्द नहीं बोले, ना रायबरेली के लिए ना अमेठी के लिए। अब जाकर के चार घंटे के बाद उन्होंने उसको सोशल मीडिया पर यह चीज पोस्ट की। आप दो लाइन तो बोलते, अमेठी वालों के लिए दो लाइन तो बोलते कि मैं अमेठी क्यों नहीं आया, या रायबरेली वालों के लिए वहीं से खड़े होकर कोई संदेश दे देते।
बिल्कुल।
वो बाद में सोशल मीडिया पर पोस्ट करें, जो आप कहते हैं हर चीज किताब पर है या फिर फोन पर है,
नहीं, एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि वो बोलते तो क्या बोलते भाई, पत्रकार से पूछते हैं अमेठी क्यों छोड़ा, वहां फजीहत होती, रायबरेली क्यों आए, वहां फजीहत होती।
पूछते ही तो इसका कोई सर इस, इसका कोई तैयार कोई जवाब तो सोचना पड़ेगा ना कांग्रेस को। ये सवाल थोड़ी पीछा छोड़ देगा उनका, जहां जाएंगे राहुल गांधी से ये सवाल होगा।
आपको लगता है कांग्रेस के नेता सोचते भी हैं?
लेकिन सर उससे बड़ा सवाल ये है ना,
मैं और मैंने ये मजाक में बोला डरो मत, डरे हैं इसलिए छोड़ा है। सोचने विचारने का काम कांग्रेस में होना काफी टाइम से बंद हो चुका है।
हम्म, अच्छा
जो सामने आया वो करा और निकल गए।
ठीक है,
वो बहुत बड़ा मल्लिकार्जुन जी इतना कित, मल्लिकार्जुन जी कितने टाइम से बता रहे थे कि वो सस्पेंस है और कुछ भयानक होगा, ऐसा कुछ नाम खुलेगा, कुछ खुला, कुछ हुआ, वही हुआ जो प्रेडिक्ट किया जा रहा था, वही हुआ जो बीजेपी को पता था।
और पत्रकारों से ज़्यादा बड़ा सवाल सौरभ वो है जो कि ग्राउंड पे लोग वो पूछ रहे थे, इस बात को बार बार कह रहे थे।
आप कुछ कह रहे थे इसमें?
जैसे मान लीजिए कि इनकी बात कि बीजेपी की सरकार ख़राब है यूपी में, केंद्र में स्मृति ईरानी ख़राब हैं, अगर ऐसी स्थिति है तब तो आपको और अपने लोगों के बीच में रहना चाहिए था। वहाँ अमेठी में लोग ये पूछ रहे थे कि जब कोविड में हम लोग इतनी बड़ी समस्या में थे तो राहुल गांधी कहाँ थे, क्यों नहीं आ रहे थे?
हम्म, हम्म।
बमुश्किल न्याय यात्रा में कुछ घंटों के लिए हो गए थे, वो भी एक क्षेत्र में से होकर निकल गए थे। अपने लोगों के बीच में अगर आप नहीं जाएंगे, जिसको आप कह रहे हैं कि हमारी कर्मभूमि रही है, परिवार रहा है।
देखिए, मुझे जो जानकारी दी गई वो ये है कि अब कांग्रेस पार्टी ने अमेठी रायबरेली में 16 सर्वे कराए, 16 सर्वे, और उस सर्वे में निकल करके आया कि रायबरेली आपके लिए सेफ है, रायबरेली में आप चुनाव जीत जाएंगे, अमेठी में 50% चांस है, मतलब अमेठी में कुछ भी हो सकता है लेकिन रायबरेली आप क्लीन जीत जाएंगे। ये सारे सर्वों ने राहुल गांधी को बताया। और दूसरा प्रेशर तो इसलिए उन, ये उनके लिए अमेठी नेगेटिव हो गया और, और रायबरेली पॉजिटिव हो गया। और दूसरा, अखिलेश यादव का बहुत प्रेशर था कांग्रेस के ऊपर कि गांधी परिवार का कोई ना कोई सदस्य यूपी की किसी सीट से चुनाव जरूर लड़े, तो वो अवॉइड नहीं कर सकते। तो उनका बस चलता तो शायद मुझे लगता है वो रायबरेली भी नहीं लड़ते, फिर वो केवल वायनाड ही लड़ते, लेकिन ये अलायंस का भी एक प्रेशर था कि उनको ये चुनाव लड़ना पड़ा। बहरहाल अब मैं coming back to again prime minister Modi, क्योंकि मोरकर साहब से आज हमें समय मिला है तो जरा उनकी बात और करें। सर, आप प्राइम मिनिस्टर की सबसे बड़ी खासियत क्या मानते हैं as a person?
नहीं, ये कहा मैंने एडवांस प्लानिंग, मैं फिर से उस बात को दोहराऊंगा,
Okay, is a very good planner,
great planner,
great planner. Okay,
मतलब आप समझे ना आपकी आ, आप समझो कि दस स्टेप उनको मालूम होते हैं। वो ये कह रहे थे मुझे एक बार कि मैं जब पहला स्टेप लेता हूं तो अगले दस स्टेप मुझे मालूम होते हैं।
ठीक है,
तो, तो one of the greatest planners हो गए ना, समझो आप।
तो ये ये कोई स्कीम लॉन्च करनी हो या कोई इलेक्शन लड़ना हो, हर किसी में, सब में।
सब सब में सब में मुझे कहा था उन्होंने स्कीम के संदर्भ में कहा था, मैं कहते जनधन जो स्कीम लॉन्च उस टाइम पे मेरी बात हुई थी उनसे, तो उस टाइम पे उन्होंने मुझे ये बात कही थी उन्होंने।
ओके, अकाउंट खोले जब
लेकिन हर चीज़ में ये बात है और ये उन, उनसे ये जो लेसन है वो अमित शाह जी भी सीख चुके हैं अब।
दस कदम आगे की सोचो।
बिल्कुल दस कमा देखिए, सोचो पूरा जितने भी लूपहोल्स कौन से हैं उनको प्लग करो, मतलब हर एक चीज स्थान पे होनी चाहिए।
ठीक है, तो इस लिहाज से आपको लग रहा है नरेंद्र मोदी जो 400 पार की बात वो कह रहे हैं तो कुछ सोच समझ के कह रहे होंगे?
हो, सक, हो सकता है, हो सकता है।
आप वो 400 को हल्के में नहीं लेते।
चार सौ से थोड़ी कम आ सकती है, लेकिन एक बड़ी जीत होगी उनकी, बड़ी जीत होगी, इसमें कोई शंका नहीं है। देखिए आप, आप एक, एक चीज आप समझ नहीं पा रहे हो कि कांग्रेस जो है वो जो मुस्लिम तुष्टिकरण का पूरा जो एक जाल है उससे बाहर ही नहीं निकल पाई।
और अगर
आप समझे?